एक नियम बनता है, कुछ समय के बाद उस नियम में बदलाओं की जरूरत समझी जाती है अगर ऐसा होता है तो क्या पुरानी फैसलों को कट घरी में खड़ा किया जा सकता है दिली के एक विशेश अदालत ने पूर्व कोल सेकेटरी हरिश चंदर गुप्ता समेट तीन ओफिसर्स को दोशी ठहराया तो ब्यूरोक्रेसी में इस बाद पर गंभी बहस चड़ गई की आखिर कैसे ब्यूरोक्रेट्स राष्ट निर्मार के फैस्त देलेंगे इसी मुद्धे पर हमारी सहयोगी अजीता जैन ने बात की सेंट्रल आईएस असोसियेशन के सेकेटरी संजे भुस्रेडी से के सेस्पिल से जोड़े कोईला ब्लॉक आवंटन मामले में किस सरकास मंजस है ये आईए जानते हैं वरिश्ट आईएस अधिकारी संजेब भुस्रेडी जी से जो की सेकरेटरी हैं सेंट्रल आईएस असोसियेशन के संजेजी बहुत स्वागत है आपका जिस द impression ये फैसला आया था उसके ठीक अगले दिन अखबारों में छपाब आमारुचाला हो दे टेलिग्राफ हो की latest इस फैसले से बेचैन है किस सरह की बेचैन है बेचैन ही इस बात की है कि विरुकृसी में एक बिरुकृसी का एक तरीका होता कारेकाने का इसमें जो निकल के आया है और जो निरणय हुआ है उसमें दो पहलू है एक पहलू है कि आज कानून जो हमारा देश का है जो प्रिविंशन अफ करप्शन आक्ट वो उसका सक्षन 13.1.D एक पहलू है जो एक फिलाल हम उस पे चर्चाने करेंगे लेकिन उसके तहट जो कन्वि बिरोक्रिसी को सीनिय सिविल सेवेंट्स को इसलिए जिम्मेदारी देते हो और आप अपिक्षा करते हो कि विभाग में लीडर्शिप देंगे और निरने करेंगे खास करके विकास के कार्यों में या जनहित के कार्यों में जब आप ऐसे कारे करते हो तो आप प्रोसेस से ज तो प्रशासनिक पहलू कानून के तहट प्रशासनिक नियमों के तहट दंडित किया जा सकता। कोई भी अधिकारी, किसी भी संवर का, किसी भी सिवा का, वो फिर हिचकेगा निरने लेने में। और निरने न लेना बहुत आसान है। तो उसमें समय बहुत जादा लगेगा, तो इसमें आप देश के हित में वो नहीं होगा। गल्ती अगर होती है, उसको सुधारा जा सकता। लेकिन आप अगर निरने नहीं लेते हो, तो फिर उसमें दिक्कत होगा। अगर है कि इस माटर में डिपार्टमेंटल लेबल पर आक्शन होना चाहिए, तो एक प्रकार से पॉलिसी पेरालिसिस की सिती आई गई है, क्योंकि आज हर अधिकारी खास करके अगर हम डिटार्मेंट के आसपास है, या मेरे प्रमोशन के आसपास वरिश्पत पे जॉइंट सेक्ट्री सेक्ट्री बनने वाला हूँ, तो मैं कोई भी ऐसी फाइल नहीं करूँगा, जिसमें मुझे अनावशक जाब देना तो मैं फाइल करूँगा, लेकिन उसको मैं अपने आपको हेच करना शुरू करूँगा, अपने आपको बचाने के लिए दो, तो उसका तरीका क्या है, मैं कमिटीज बनाऊँगा, सब कमिटीज बनाऊँगा, या मैं इंटर मिनिस्टिर, तो उसमें क्या होगा, निरने में इस case में अरिशन्द भुपता जी के बारे में हर आदमी जानता है, हर आदमी उनको पैशानता है और उनका एक 25 साल का प्रशास्टिक अपना कारेश है लिए तो कोई भी ये तो नहीं उनके उपर उंगले उठा सकता है, उठाएगा, कि ना कोट ने भी इस बात पर नहीं कहा क कि वह बैमान है या बैमानी की या पैसा लिया, इसमें यही आस्चर है कि जब उनको ने बैमानी नहीं की तो फिर 120B कैसा बनता है, तो यह सब इसमें है लेकिन अपलेट कोट्स हम लोगों का निया प्रणाली पर पूरा भरोसा है, वो कहीं न कहीं मुझे आशा है कि इसमें लोगों को न्याय मिलेगा, और केस क्रोफा जी और केसी समारिय जी के बारे में क्या कहीं है? हर आदमी आपको बहुत साफ साफ उनके कारिशेली के बारे में बताएगा, और प्रशासनिक सेवा में जो अधिकारी होते हैं, और सिविल सर्वट जितने भी सीनियर होते हैं, उनके कारडर में और पबलिक को पता होता है, कौन कैसा है? चुकि आप सेकरेटरी हैं, सेंट्रल आयस असोसियेशन के, तो किस तरह से जो असोसियेशन है और आप है इस पूरे मामले को लेकर आगे रणीती बना रहे हैं, क्या कुछ करने हैं? हम लोग नोग को पूरा study कर रहे हैं, जो order आये हैं और उसके बात में हम लोग का एक system है, association में उस पर चरचा करेंगे और उसके बात में जिस प्रकार भी हम लोग इन अधिकारियों को का सयोग कर सकते, मदद कर सकते हैं, और उस दिशा में फिर हम लोग कारवई करेंगे. बहुत शुक्रिया आपका संजेबूस रेडी जी जिनका साफसर पर यह कहना है कि इस तरह के फैसले कही ना कहीं बुर्योकरसी को प्रभावध करते हैं और जो तमाम इसेर्स हैं वो आने वाले दिनों में बड़े और सही फैसले लेने से डरेंगे Cameraman Ashneel Thakur के साथ Ajita Jain, Newsworld India